रात के अंधेरे में सड़क किनारे खड़ी ट्रॉली से एक मोटरसाइकिल सवार जा भिड़ा, जिस कारण मोटरसाइकिल सवार युवक की मौत हो गई। युवक की मौत से नाराज लोगों ने ग्राम बेलड़ा रुड़की में भारी पथराव किया। बढ़ते आक्रोश को देखते हुए DM व एसएसपी हरिद्वार ने पूरा मोर्चा संभाला और लोगों को समझाइश देकर कार्रवाई करने का भरोसा दिलाया।
देर रात पंकज के मोटरसाइकिल से बेलड़ा गांव आते समय रास्ते में एक तरफ खड़ी ट्रैक्टर ट्रॉली से टकराने से युवक की मौत हो गई। मृतक के शव को पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को सौंपा गया तो परिजनों ने रोष जताया और शव को कोतवाली रुड़की ले जाने की जिद करने लगे। साथ ही ट्रैक्टर ट्रॉली के मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की मांग करने लगे। हंगामे के बीच राजमार्ग पर जाम करने का प्रयास किया गया। मौके पर मौजूद पुलिस अधिकारियों ने गांव वालों को समझाने का प्रयास किया। शव का अंतिम संस्कार करने की समझाइश भी दी गई। ग्रामीण समझने की जगह और उग्र होते गए। इसके बाद मौके पर DM और एसएसपी हरिद्वार ने मोर्चा संभालते हुए सभी को शांत कराया। आपको बता दें कि ग्राम बेलड़ा में ट्रैक्टर ट्रॉली चौधरी जाति के, जबकि मृतक के पिछड़ी जाति के होने के कारण दोनों पक्षों में टकराव की स्थिति का कारण बनने की बात सामने आ रही है, जिसमें अचानक एक पक्ष द्वारा रोड लोगों के घरों पर तोड़फोड़ किया गया, जिनको पुलिस बल द्वारा रोकने का प्रयास करने पर इनके द्वारा पुलिस अधिकारियों पर भारी पथराव किया गया। पथराव लगभग दो घंटे तक होता रहा, जिसमें दो प्रभारी निरीक्षक, एक सब इंस्पेक्टर समेत कई पुलिस वाले व महिला कर्मी घायल हो गए, जिनका इलाज रुड़की के विभिन्न चिकित्सालय में भी चल रहा है।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। दखल न्यूज़।
आपके हक में।